नमस्कार, India Speaksdaily में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ मिंटू झा। Social media मंचों पर पैसे लेकर उत्पादों का प्रमोशन करने वालों के लिए नियम बनाने को लेकर सरकार तेजी दिखा रही है। भारतीय विज्ञापन मानक परिषद के हिसाब से 12,000 करोड़ रुपए के पार हुए social media इन्फ्लुएंसर उद्योग के लिए जल्द दिशा निर्देश सामने होंगे। सूत्रों के मुताबिक इन नियमों के तहत इन्फ्लुएंसरों को डिस्क्लेमर के साथ प्रमोशन करना अनिवार्य होगा। इसके साथ उल्लंघन की स्थिति में 10 से 50 लाख रुपए तक के जुर्माने का भी प्रावधान रहेगा। Social media पर पेड प्रमोशन करने वालों पर सरकारी नियमन को कुछ अग्रणी इन्फ्लुएंसरों ने स्वागत योग्य कदम करार दिया है। उनका कहना है कि इससे डिजिटल बाजार न सिर्फ सुव्यवस्थित होगा बल्कि जुर्माने के डर से इन्फ्लुएंसर भी ज्यादा जिम्मेदारी से काम करेंगे। हालांकि जुर्माने पर उनका मानना है कि इसका दायरा उल्लंघन करने वाली संबंधित पोस्ट से कमाई के अनुपात में रखना ज्यादा उचित होगा। बता दें, देश में इन्फ्लुएंसरों की तादाद लगातार बढ़ती जा रही है। इस क्षेत्र में मौजूदा अस्पष्टताओं के मद्देनजर सरकार को इसके लिए नियम बनाने की जरूरत आन पड़ी है। इंस्टाग्राम पर साठ हजार से ज्यादा फॉलोअर्स वाले एक इन्फ्लुएंसर का कहना है कि प्रस्तावित दिशा निर्देश Social Media पर यूजर्स के लिए किसी पोस्ट के पेड होने या न होने की संदिग्धता को खत्म कर देंगे। हालांकि शुरुआत में इन्फ्लुएंसरों को नियम से सामंजस्य बिठाने में कुछ दिक्कतें आ सकती है, पर दीर्घावधि में इनसे डिजिटल मार्केटिंग तंत्र सुव्यवस्थित बन जाएगा। उपभोक्ता मामलों में मंत्रालय द्वारा जल्द Social Media इन्फ्लुएंसरों के लिए व्यापक दिशा निर्देश लाने की उम्मीद है। इनके बाद इंस्टाग्राम जैसे मंचों पर विभिन्न उत्पादों की कंपनियों से पैसे लेकर पोस्ट डालने वाले लोगों को साफ-साफ ब्रांड प्रमोशन की जानकारी देनी होगी। अभी के लिए फिलहाल इतना ही। इसी तरह की महत्वपूर्ण खबरों के लिए बने रहिए India Speaksdaily के साथ। धन्यवाद।